हेलो श्रेंट्स पिछले वीडियो में हमने आपको संकमर धातों के परमाणवी क्यों आयनिक अकार में परिवर्तन के बारे में एक्स्प्रेंड किया था आए देखते हैं आनन एंथेल्पी के बारे में संकमर धातों के आनन एंथेल्पी क्या होती है इसको हम लोग समझते हैं 3D series प्रथम प्रथम संक्रम उंद्ध स्रिड के तत्तों के इलेक्टानिक विन्यास और कुछ अन्य गोम ए us इसमें ayanan enthalpy को देखे द्यानसे यह आपका ayanan enthalpy है ठीक है जो प्रथम ayanan enthalpy दुती ayanan enthalpy है और 3 त्रिति आनने थेलपी का मान यहां पर दिया हुआ है इसको अगर आप ध्यान से अध्यन करें पर्थम दुति और त्रिति आनने थेलपी को तो इसमें आप देख रहे हैं कि पर्थम आनने थेलपी जो है उसका मान जो है कम है लेकिन दुति आनने थेलपी का मान सीधे डबल है बहुत जादे है और तिरती आयन थेलपी का मान और भी जादे है तो परथम दुती और तिरती आयन थेलपी की तुलना करने पर परथम आयन थेलपी का मान सबसे कम होता है जबकि दूसरी और तिरसरी आयन थेलपी का मान सबसे अधिक होता है ठीक है अब अगर आप ध्यान से देखें मैगनीज का ठीक है मैगनीज का दुती आरन एंथेलपी और आरन का तृती आरन एंथेलपी ठीक है तो इसको अगर आप ध्यान से देखें तो आप मैगनीज से पहले आपका क्रोमियम है क्रोमियम की दुती आरन एंथेलपी है 1592 किलो फ्रक्रोबूं क्यों पिरणॉल फिर पढ़के, आयरन में आप देख रहे हैं कि इसके अरब मत कहले हैं कि 1541 कीजुलalव प्रक्रोबूं हो आप झारा है ठीक है उसी तरह से अगर इसका देखें तिरती आयन थेलपी आयरन का देखें ठीक है तो यह है 292 जबकि इससे पहले वाला तत्व जो मैगनीज है इसका तिरती आयन थेलपी है 3260 किलो जूल पर मोल ठीक है और उसके आगे जो है कोबाल्ट है जिसका आयन थेलपी है आपका त 343 किलो जूल पर मॉल ठीक है तो आप देख रहे हैं कि यह घट गया है आयरन का जो तिरती आयन थेलपी है उसका मान क्या हो रहा है घट गया है 392 किलो जूल पर मॉल ठीक है तो इसका कारण हम देखेंगे इसमें D5 बिन्यास आ जाता है जिसके कारण यह घटना होती है ठीक है iron थन्पी का मान जो है मैनिज का दूती आयन थन्पी और आरण का तिर्थी आयन थन्पी का मान कम हो जाता है ठाहिए अगर तुलना किया जाए 2-3 में तो आप देख रहे हैं 2-3 आयन थेलंपी में आपका क्रोमियम 15-92 अधिक मान दिखा है और इज़ार आप देख रहे हैं कापर जो है उनीश सो अन्ठावन किलो जूल पर मॉल यद अधिक मान दिखा रहा है दुटी आयन थेलपी में तिरसी आयन थेलपी में अगर दिखा जाए तो आपका मैगनी जूiencies कवाल्ट आपका कोबाल्ट जू讲 कापर जूelnा。」 तो आईए इसको अब बिश्तरित अध्यन करते हैं आन एंथेल्पी को ध्यान से समझें देखें आन एंथेल्पी आंतरिक डी कच्छकों के भरने के साथ नावगी आवेश में बृद्धी होने के कारण स्रेडी में बाएं से दाहिने और बढ़ने पर संक्रमट स्रेडी के तत्तों के आयन एंथेल्पी में बृद्धी होती है जैसा कि आपने साड़ी में देखा था कि जैसे जैसे हम दाहिने तरफ जाएंगे बाएं से दाय जाएंगे तो आयन एंथेल्पी का मान बढ़ता जाता है तो आंतरीक D कचकों में आंतरीक N-1 D आंतरीक D कचकों में ठीक है इलेक्टान भरने के साथ नाविकी आवेश हमी व्रुद्धी होने के कारण स्रड़ी में 20-5 से दाहिने और बढ़ने पर संकर्मत स्र்ड़ी के तत्तों के आना इन खरपी में व्रुदीद जैसा कि आपने साड़ी मापको दिखाये थे, इन मानों से अस्वष्ठ है कि इन तत्तों की क्रमिक एंथेलपी में वह ऐसी तिब्र बृद्धी नहीं होती है, जैसे कि और संक्रमर तत्तों में होती है, तो अगर इनके आयन एंथेलपी की तुल्ला किया जाए और संक्रमर तत में आयन एंथेलपी में परिवर्तन और संक्रमर तत्तों की स्रड़ी से कम होता है, संक्रमर तत्तों में आयन एंथेलपी में जो परिवर्तन होता है, वह और संक्रमर तत्तों की तुल्ला में कम होता है, ठीक है, समाने तह पर्थम आयन एंथेलपी के मान में बृद्धी होत उत्तर तत्तों की दूती और तृती आनेंथेल्पी के मानों में हुई बृद्धी का परिमाड समानिता बहुत अधिक होता है तो अगर पर्थम आनेंथेल्पी आप देखेंगे तो उनमें जो है बृद्धी आपको दिखाई देगी लेकिन जो दूती और तृती आनेंथेल् जाति कि पर्थम आएंथेल्पी में और नियमित, प्रविर्त का यद्दब कोई खास रसाइनिक महत तो नहीं. प्रिवर्ता है कि एक इलेक्टान प्रिथक करने से एक इलेक्टान प्रिथक करने से फोरेस तथा 3D कच्चकों की आपचिक उर्जाओं में परिवर्तान होता है तो 3D स्रड़ी के पर्थम आयन एंथेल्पी के और नियमित परिवर्त का यदि कोई खास रसाइनिक परिवर्ता नहीं होता है महत तो नहीं होता है लेकिन फिर भी अगर एक इलेक्टान जो है फोरेस से निकलते हैं तो फोरेस और 3D के उर्जाओं में आपचित उर्जाओं में परिवर्तान होता है आपने फढ़ा है कि जब D-Block के तत आयन बनाते हैं तो यनियस इलेक्टान N-1D Electron से पहले निकलते हैं तो जो बाहरी कच्छा होती है वहां के इलेक्टान पहले निकलते हैं उसके बाद अंदर वाली कच्छा के तो बाहर आपका यनियस होता है तो जब D बलाक के तत्व आयन बराएंगे तो यनियस इलेक्टरान जो है यन-1D इलेक्टरान से पहले निकलते हैं हम जैसे जैसे 3D सिंखला के आवर्त में बढ़ते हैं तो इसकेंडियम से जिंक की ओर जाने पर नाभिक कावेस बढ़ता है तो जैसे जैसे आप 3D सिंखला के आवर्त में बढ़ेंगे अर्थात इसकेंडियम 21 से जिंक 30 तक आप जाएंगे तो नाभिक कावेस बढ़ता है पर तुरी कच्छद में प्रवेश करते हैं जो आंतरी को कोश होता है या 3D इलेक्टान खोर यास इलेक्टान को बढ़ते हुए नावकी आवेश से उस इस्तती के मुकाबले कुछ अधिक प्रभावी धंग से परचेत कर सकते हैं जिसमें बाहे इलेक्टान एक दूसरे को परचे करते हैं तो जब अंदर के इलेक्टानों की संक्षा बढ़ेगी तो जो बाहर के इलेक्टान है उनको परचेत कर देंगे अंदर से घेर देंगे जिससे बाहर उनको सुच्छा मिलेंगी या 3D इलेक्टान फोर्यस इलेक्टान की अपिच्छा या 3D इलेक्टान फोर्यस इल दूसरे को परिचित परभाव दिखाते हैं, इसलिए परिचित परभाव दिखाते हैं, इसलिए दो या कानि jils को सब्रिचित परभा दिखातेogen दुदू है, दो या अधिक धनावेश जो फोरेश है बारिक अच्छा है उसमें एक या दो ही लेक्टान होते हैं अगर वह निकल जाने दो मतलब खाली हो गया दो से अधिक निकले गया मतलब 갑से लेक्टान निकलेगा हो समानत दुती आननेंथेलपी के मान में नाविकी आवेस में बृध्धी के साथ बढ़ने की प्रविर्थ की अपेच्छा होती है क्योंकि एक डी इलेक्टान दूसरे डी इलेक्टान को नाविक के आवेस के प्रभाव से परचेत नहीं करता है तो आप देख रहे हैं कि समानत दुती आननेंथेलपी के मान में नाविकी आवेस में बृध्धी के साथ बढ़ने की प्रविर्थ की अपेच्छा होती है क्यों होती है क्योंकि एक डी इलेक्टान दूसरे डी इलेक्टान को नाभिक के आवेस के प्रभाव से परच्छेत नहीं करता है इस कारण डी कच्छक की दिसा का भिन्ड होना है इसका कारण क्या है क्यों ऐसा होता है क्योंकि जो D कच्छक होते हैं उनकी दिशा क्या होती है अलग अलग होती है जिसके कारण ऐसा होता है ठीक है तो समानेत दुति आननेंथेल्पी के मान में नाविकी आवेस में बृद्धी के साथ बढ़ने की प्रविर्थ की अपेच्छ होती है क्यों क्योंकि एक डी लेक्टान दूसरे डी लेक्टान को नाभिक के आवेश के प्रभाव से परचेत नहीं करता है इसका कारण की डी कच्छों के दिशा का भिन्न होना है ठीक है यह दब दुती और तृती आयन एंथेलपी में निरंतर विर्धी का प्रवाह और यफी तीन प्लस आयन बनने में तूट जाता है ठीक है दुती और तृती आयन एंथेलपी में निरंतर विर्धी का जो प्रवाह है जो आयन एंथेलपी दृती और तृती लगातार बढ़ रहा है वह प्रवाह कहां पर तूट जाता है के मन दो प्लस पर और यफी तीन यहां पर मान आकर क्या हो जाता है घड़ जाता है दोनों में ही आयनों का बिन्यास D5 है और यहां पर बढ़ने का क्रम जो है दूतिय में मैगनीच का और तृतिय में आरन का यह मान जो है आयन थेलपी का मान क्या होता है कम हो जाता है क्योंकि इन दोनों का यहां पर बिन्यास जो होता है वह D5 होता है ठीक है देखे दियान से यददपी यददपदुती और तृती आयन एंथेलपी में लिंतर बृधिक का प्रवा Mn2 प्लस तथा F3 प्लस आयन बनने में टूट जाता है दोनों में ही आयनों का बिन्यास D5 है इसी प्रकार का बिचलन बाद के संक्रमट सिंखलाओं के संकल तत्तों में भी आता है ठीक है तो इसी प्रकार का संक्रमट जो है सिंखलाओं के संगत तत्तों में भी आता है डियन इलेक्टानिक बिन्यास के लिए आनन एंथेलिक परिवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व के नाभिक की और आकर्षण प्रतेक इलेक्टान के नाभिक की और आकर्षण दो इलेक्टानों के बीच पतिकर्षण और बिनमे उर्जा पर निर्वर करता है तो आयनन एंथेल्पी का मान किस पर निर्वर कर रहा है आयनन एंथेल्पी का मान प्रतेक इलेक्टान के नाभिक क ऊकरशन्ड दो इलेक्टानों के बीच परतिकरशन्ड और बिन्मे उर्जा पर निबर करता है ठीक है उर्जा अस्तर के अस्थाईतो के लिए बिन में उर्जा उतरदाई होती है, जीमेदार होती है, ठिक? बिन में उर्जा अप भरष्ट कच्छकों में समदिस प्रोच चक्रणों के कुल संभो युगलों के लगभग समानुपाती होती है, ठिक? तो जो बिनमे उर्जा होती है वो अब भरष्ट कच्छकों के जो समधिस प्रचक्रन के इलेक्टान है जो एक दिशा वाले हैं ठीक है ठीक है उनके कुल संभो युगलों के लगभग समानुपाती होती है एक दिशा में घुमने वाले कितने इलेक्टान है उनके संभो युग पर आनेन्थेल्पी निर्वर करता है ठीक है तो आनेन्थेल्पी का मान जो है प्रतेक इलेक्टान के नाभिक की और आकर्षन दो इलेक्टानों के बीच पतिकर्षन और बिर्मे उर्जा पर निर्वर करता है ठीक है उर्जा अस्तर के अस्थाइतों के लिए बिर्मे उर्जा उत्तरदाई होती है जिमेदार होती है और बिनमे उर्जा अब भरष्ट कच्छकों में समधिस प्रोचक्रणों के कुल संभव युगलों के लगभग समानुपाती होती है जब अब भरष्ट कच्छकों में अनेक इलेक्टान होते हैं तो निम्नतम उर्जावाला अस्तर वह होता है जिसमें अधिक्तम कच्छकों में समधिस प्रोचक्रण वाले एकेक इलेक्टान होते हैं यहुंड के नियम के अधिक इलेक्टान होता है तो अगर जो है एक से अधिक इलेक्टान होगा तो सबसे निम्तम उर्जावाला कौन होगा जिसमें सभी इलेक्टान जो है एक दिसा में गती करेंगे समधिस electron अगर सब हो जाएं सब आर्विटर्टल में एक एक electron समान दिसा में हो जाएं तो उसकी उर्जा जो होगी वह निवन्तम होगी यह किसके अनुसार है हुंड के अनुसार तो जब अप भरष्ट कच्छकों में अनेक electron होते हैं तो निम्नतम उर्जा वाला अस्त्वर वह होता है जिसमें अधिकतम कच्छकों में समदिस प्रचक्रण वाले एक एकिलेटान होते हैं बिनमे उर्जा का हास होने से अस्थाइत बढ़ता है बिनमे उर्जा में अगर कमी होगी तो इससे अस्थाइत वह बढ़ता है बिनमे उर्जा के हास होने से अस्थाई तो बढ़ता है और अस्थाई तो बढ़ने से आयनान कठीन हो जाता है तो अगर अस्थाई तो बढ़ेगा इससे क्या होगा आयनान कठीन हो जाता है D6 बिन्यास में बिन्मे उर्जा का हास नहीं होता है तो जो D6 बिन्यास है उसमें बिन्मे उर्जा की कमी नहीं होती है ठीक है आगे देखे द्यान से MN प्लस ठीक है जो मैंगनीज पर एक धनायन है MN प्लस आयन का बिन्यास 3D5-4S1 और CR प्लस आयन का बिन्यास D5 है ठीक है MN प्लस आयन का बिन्यास क्या है 3D5, 4S1 और CR प्लस आयन का बिन्यास है D5 अता MN प्लस की एंथेल्पी CR प्लस से कम है ठीक है ना MN प्लस की एंथेल्पी CR प्लस से क्या है कम है इसकी एंथेल्पी अधिक होगी जादे होगी इसलिए इसकी आयन थेलपी अधिक होगी जबकि MN प्लस की आयन थेलपी क्या होगी कम होगी क्यों क्यों क्योंकि इसका फोरेस वाला इलेक्टार निकल जाएगा असानी से इसलिए MN प्लस की आयन थेलपी कम होगी जबकि CR प्लस की आयन थेलपी अधिक होगी क् इसमें D5 विन्यास होता है तो MN प्लस आयन का विन्यास 3D5, 4S1 और CR प्लस आयन का विन्यास D5 है अता MN प्लस की एंथेल्पी CR प्लस से कम होती है इसी प्रकार MN दो प्लस का विन्यास D5 होगा MN दो प्लस का विन्यास D5 होगा अता यह P2 प्लस की enthalpy MN 2 प्लस से कम होती है ठीक है ना यह P2 प्लस की enthalpy MN 2 प्लस से कम होती है ठीक है दूसरे सब्दों में हम कह सकते हैं कि यह P की तिर्थी आयन enthalpy MN से कम होती है ठीक है यह P की जो तिर्थी आयन enthalpy होती है वो MN से क्या होती है कम होती है इन धात्यों की निम्नतम आक्सी करण अवस्था प्लस दो है ठीक है तो इन धात्यों की जो निम्नतम आक्सी करण अवस्था है वो कितनी होती है प्लस दो होती है गैसी अड़ों ठीक है गैसी अड़ों से M2 प्लस आयन बनाने है तू गैसी अणुगों से M2 प्लस आयन बनाने है तू करन एंथेल्पी के साथ पर्थम और दुती आयन उड़ जाओं की भी आव सकता होती है तो अगर गैसी अणुगों है और उसके M2 प्लस आयन बनाना है तो इसके लिए करन एन्थेल्पी के साथ साथ पर्थम और दुती आयनन उर्जाओं की भी आउसकता होती है ठीक है तो आप देख रहे हैं कि इन धातुओं की निम्नतम आक्सी करण अवस्था जो है वह प्लस दो होती है इन धातुओं की निम्नतम आक्सी करण अवस्था 2 होती है गैसी अनूँ से M2 प्लस गैसी अनूँ से M2 प्लस आयन बनाने है तू कणन एंठेल्पी के साथ परथम और दुती आयनन उर्जाओं की भी आओ सकता होती है प्रमुक पद दुती आयनन एंठेल्पी है डिके प्रमुख पत्ध क्या है दुति आयन अनलपी है Barnumich प्रत्यासित रूप से उच्छ होता है, अधिक होता है, ठीक है, जिन में यम प्लस आयनों का क्रमसर, ठीक है, जिन में यम प्लस आयनों का क्रमसर D5 और D10 विन्यास होता है, ठीक है ना, तो इसमें आप क्रोमियम में D5 विन्यास होता है, और कापर में D10 विन्यास होता है, जि अधीक होता है तो प्रमुखपद दुति आइने ये जिसका मान सी यार और के लिए प्रत्यासित रूफ से उच्छ होता है जिनमें यम पलस आयनो का क्रमसर डीफाइप और डीटेन विन्यास होता है जिक के लिए संगत मान कम होता है जडेयन के लिए संगत मान क्या होता है कम होता है क्यों क्योंकि आयनन हे तू एक वनियस इलेक्टान निकलता है जिससे अस्थाई D10 विन्यास प्राप्त होता है तो जिनक के लिए आप देख रहे हैं संगत मान जो है कम होता है क्योंकि आयनन हे तू वनियस इलेक्टान निकलत होता है जिससे अस्थाई D10 विन्यास प्राप्त होता है तिर्थी आनने अन्थेल्पी में प्रविर्थी फोर्यस कच्छक के कारक द्वारा जटिल नहीं बनती और D5 MN2 प्रतित होता है तो अगर एक इलेक्टान आपको निकालना है अधिक कटनाई प्रतित होगा ते अगर 4S से इलेक्टान निकालना है तो वो जटल नहीं होगा 30 arn enthalpy में प्रविर्थी हो रेस कच्चक के कारक द्वारा जटल नहीं बनती और d5 और d10 में एक रेक्टान हटाने से अधिक कठनाई प्रसेत होती है समाने तर 33 arn enthalpy प्रयाप्त उच्छ होती है जो 33 arn enthalpy होती है उसका मान क्या होता है बहुत अधीक होता है कापर जिंक और निकल का तिरती आनने थेलपी के उच्छ मान कापर जिंक और निकल के जो तिरती आनने थेलपी होते हैं उनका मान क्या होता है उच्छ होता है बहुत अधीक होता है कापर जिंक और निकल के तिर्थी आयन थेलपी के उच्छ मान इंगित करते हैं कि क्यों इन तत्तों की प्लस दो से उच्छ आक्सिकण अवस्था प्राप करना कठीन है तो कापर जिंक और निकल के आयन थेलपी तिर्थी आयन थेलपी का मान अधिक होता है इसलिए जो है इन तत्तों के प्लस दो से उच्छ आक्सिकण अवस्था प्राप करना कठीन होता है कापर जिंक और निकल की प्लस दो से अधिक उच्छ आक्सिकण अवस्था प्राप नहीं किया सकता है क्यों कि इनकी तिरती आयन एंथेल्पी का मान बहुत अधिक होता है इसलिए ऐसा होता है यदप आयन एंथेल्पी यों आक्सिकरण वस्थाओं के तुलनात्मक अस्थाइतों से संबंदित कुछ मार्ग दर्शन देती है फिर भी यह समस्या बहुत जटिल है तो आप देख रहे हैं यदप आयन एंथेल्पी यों वे आक्सिकरण वस्थाओं के तुलनात्मक अस्थाइतों से संबंदित कुछ मार्ग दर्शन देती है फिर भी यह समस्या बहुत जटिल है और ततकालित व्यापी करण एंथे तु संसोधनिया नहीं है यह था आपका डी ब्लाक के तत्तों के आयन एंथेल्पी के बारे में अंपसे चरचा किया नेक्स्ट वीडियो में हम अब डी ब्लाक तत्तों के आखसी करण वस्था के बारे में चरचा करेंगे थांक यू